आज हमने बनाया है ये Thailand special green mango salad. आप देख सकते हैं, देखने में कितना कलरफुल लग रहा है। ये Kachaaam k kyari से बनाया गया है। गर्मी की सीज़न चल रही है, आम तो लगभग सभी जगह मिलते हैं, तो आप भी इस गर्मी ये सैलेड ज़रूर बनाएं। आप देख सकते हैं, देखने में ही कितनी यमी लग रही है। थाईलैंड स्पेशल सैलेड है ये, तो आप भी इसे इस गर्मी अपने घर में ज़रूर बनाएं। चलिए इसकी पूरी रेसिपी मैं फटाफट से अपने इस आगे वीडियो में आपके साथ शेयर करती हूँ, ताकि आप भी ये डिश बना पाए अपने घर में। Hello friends, welcome to Roopa's kitchen. Roopa's kitchen में आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। गर्मियों की सीज़न चल रही है और आम बहुत आ रहे हैं, तो आज हम बनाएंगे स्पेशल ग्रीन मैंगो सैलेड। ये मैंगो सैलेड की स्पेशलिटी ये है कि ये थाईलैंड की बहुत ही फेमस मैंगो सैलेड है। तो चलिए आज थाईलैंड की डिश अपने इंडिया में बनाकर देखते हैं। मैंगो सैलेड बनाने के लिए हमें जिन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है वो तो सबसे पहले मैंगो ही है। तो यहाँ पर हमने दो मैंगो को पील ऑफ करके ले लिया है, एक हरी मिर्च ले लिया है, एक प्याज, एक गाजर। गाजर हम ऐड कर रहे हैं ताकि सैलेड थोड़ा कलरफुल दिखे। यहाँ कोरिएंडर लीफ को भी कट करके ले लिया है। जो मसाला ऐड करेंगे वो चाट मसाला ऐड करेंगे, ब्लैक पेपर ऐड करेंगे, ब्लैक पेपर पाउडर है ये, ग्रीन चिली ऐड करेंगे सॉस में, और ये टमाटो सॉस ऐड करेंगे हम। तो सबसे पहले हमें इसे कट कर लेना है। इसे कट करने का तरीका थोड़ा अलग है। फर्स्ट हम ये दोनों साइड को कट करके निकाल देंगे। सबसे पहले हम इस तरह से टू पार्ट में डिवाइड कर लेंगे और बिल्कुल पतले पतले इसके स्लाइस हम कट कर लेंगे। इस तरह से ही हम सारे स्लाइसेस कट कर लेंगे गाजर के। यहाँ हमारे सारे स्लाइसेस कट कर बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। अब हम दोनों मैंगो को ले लेते हैं। इसे भी सेम बीच से दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे, इसकी गुठली बाहर निकाल देंगे हम, और इसे भी हम फटाफट से पतले पतले स्लाइसेस में कट कर लेंगे इस तरह से ही। यहाँ हमारे सारे मैंगो के स्लाइसेस भी कट होके रेडी हो चुके हैं। हरी मिर्च को भी हम सेम कट कर लेंगे स्लाइसेस में ही। सबसे पहले इस तरह से टू पार्ट में डिवाइड कर लेंगे, फिर इस तरह से स्लाइसेस में कट कर लेंगे। और अब बारी है ऑनियन की। इसे भी हम सेम स्लाइस में कट कर लेते हैं। इसे हम इस तरह से कट करते जाएंगे।
इस तरह से कट करके, और बस आप इसे ऐसे हल्का हल्का सा ये जो पतला पतला सा लेयर निकल रहा है ना, इसे निकालते जाइए। यहाँ सारे ऑनियन भी स्लाइस में कट होके रेडी हो चुके हैं। हम इन्हें अलग अलग कर लेते हैं जो इस तरह से बचे हुए हैं। अब हम इन्हें भी ऐड कर लेते हैं। अब हम बना रहे हैं थाईलैंड डिश, तो प्रोसेस भी हमें सेम फॉलो करना होगा। तो इस सैलेड में एक और चीज़ डालते हैं, वो है पीनट। पीनट को सबसे पहले आपको तवे पर इस तरह से रोस्ट कर लेना है, फिर हम सबसे लास्ट में अपने सैलेड में इसे ऐड करेंगे, जिससे इसका टेस्ट सुपर हो जाना है। सबसे पहले हम ले लेते हैं इस तरह का एक मिक्सिंग बाउल और ऐड कर लेते हैं ऑनियन को। नेक्स्ट मैंगो, जिसे हमने बहुत अच्छी तरह स्लाइसेस में कट कर लिया था। ग्रीन चिली, आप चाहे तो आप ग्रीन चिली की जगह रेड चिली भी ले सकते हैं। कैरेट। अब टाइम आ गया है थोड़े मसाले ऐड करने का, मीन टू से स्पाइस। तो सबसे पहले हम ले लेते हैं टोमेटो सॉस। यहाँ हमने टोमेटो सॉस ऐड कर लिया है। Next green chilli, green chilli sauce भी ऐड कर लिया। थोड़ा ब्लैक सॉल्ट ऐड कर लेते हैं। Chaat masala one tablespoon, black pepper powder, coriander leaf. इन सारी चीज़ों को कर लेते हैं अच्छी तरह से मिक्स। यहाँ हमारी सैलेड बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है। और अब हम करेंगे इसमें सबसे आखिरी और सबसे स्पेशल काम, जो कि हम इसमें पीनट ऐड करेंगे। यहाँ हमने पीनट ऐड कर लिया है। अब हम इसे कर लेते हैं मिक्स। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारी मैंगो सैलेड बिल्कुल बनकर रेडी हो चुकी है। मैंगो ग्रीन सैलेड, वैसे तो नाम है इसका मैंगो ग्रीन सैलेड, पर ये कुछ चीज़ें ऐड करने के बाद काफ़ी कलरफुल लग रही है। तो फ्रेंड्स, आपको ये green mango Thailand special salad कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। अगर ये वीडियो पूरी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। Thanks for watching.